Welcome to Steno Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। रेडी स्टार्ट। सभाध्यक्ष जी, इसकी वजह से लोग अपनी जिम्मेदारियों को नहीं समझते। चोरी, बेईमानी, सार्वजनिक संपत्तियों की बर्बादी, शोषण, घोटाला और अनैतिक आचरण आदि सभी भ्रष्टाचार की ही इकाई है। इसकी जड़ें विकसित और विकासशील दोनों तरह के देशों में व्याप्त हैं। समाज में समानता के लिए अपने देश से भ्रष्टाचार को पूरी तरह से मिटाने की ज़रूरत है। हमें अपनी जिम्मेदारियों के प्रति निष्ठावान होना चाहिए और किसी भी प्रकार के लालच में नहीं पड़ना चाहिए। वर्तमान में भ्रष्टाचार फैलने वाली बीमारी की तरह हो चुका है, जो समाज में हर तरफ दिखाई देता है। भारत के वो महान नेता जिन्होंने अपना पूरा जीवन भ्रष्टाचार और सामाजिक बुराइयों को मिटाने में लगा दिया, लेकिन ये शर्म की बात है कि आज उनके दिखाए रास्तों की अनदेखी कर हम अपनी जिम्मेदारियों से भागते हैं। धीरे धीरे इसकी पैठ राजनीति, व्यापार, सरकार और आमजनों के जीवन पर बढ़ती जा रही है। लोगों की लगातार पैसा, ताकत, पद और आलीशान जीवन शैली की भूख की वजह से ये घटने के बजाय दिनों दिन बढ़ता ही जा रहा है। पैसों की खातिर हम लोग अपनी वास्तविक जिम्मेदारी को भूल चुके हैं। हम लोग को ये समझना होगा कि पैसा ही सब कुछ नहीं होता, साथ ही ये एक जगह टिकता भी नहीं है। हम इसे जीवन भर के लिए साथ नहीं रख सकते। ये केवल हमें लालच और भ्रष्टाचार देगा। हमें अपनी जीवन की में मूल्यों पर आधारित जीवन को महत्व देना चाहिए, ना कि पैसों पर आधारित।
ये सही है कि सामान्य जीवन जीने के लिए ढेर सारे पैसों की आवश्यकता होती है, जबकि सिर्फ अपने स्वार्थ और लालच के लिए ये सही नहीं है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि भ्रष्टाचार बहुत बुरी समस्या है। इससे व्यक्ति के साथ साथ देश का भी विकास और प्रगति रुक जाती है। ये एक सामाजिक बुराई है, जो इंसान की सामाजिक, आर्थिक और बौद्धिक क्षमता के साथ खेल रहा है। पद, पैसा और ताकत के लालच की वजह से ये लगातार अपनी जड़ें गहरी करते जा रहा है। अपनी व्यक्तिगत संतुष्टि के लिए शक्ति, सत्ता, पद और सार्वजनिक संसाधनों का दुरुपयोग है भ्रष्टाचार। सूत्रों के मुताबिक पूरी दुनिया में भ्रष्टाचार के मामले में भारत का स्थान पचासीवां है। भ्रष्टाचार सबसे अधिक सिविल सेवा, राजनीति, व्यापार और दूसरे गैरकानूनी क्षेत्रों में फैला है। भारत विश्व में अपने लोकतांत्रिक व्यवस्था के लिए प्रसिद्ध है, लेकिन राजनीतिज्ञ हैं जिनको हम अपनी ढेरों उम्मीदों के साथ वोट देते हैं। चुनाव के दौरान ये भी हमें बड़े बड़े सपने दिखाते हैं, लेकिन चुनाव बीतते ही ये अपने असली रंग में आ जाते हैं। हमें यकीन है कि जिसे जिस दिन ये राजनीतिज्ञ अपने लालच को छोड़ देंगे, उसी दिन से हमारा देश भ्रष्टाचार मुक्त हो जाएगा। हमें अपने देश के लिए पटेल और शास्त्री जैसे ईमानदार और भरोसेमंद नेता को चुनना चाहिए, क्योंकि केवल उन्हीं जैसे नेताओं ने ही भारत में भ्रष्टाचार को खत्म करने का काम किया था। हमारे देश के युवाओं को भी भ्रष्टाचार से लड़ने के लिए आगे आना चाहिए। साथ ही बढ़ते भ्रष्टाचार पर लगाम लगाने के लिए किसी ठोस कदम की आवश्यकता है। स्टॉप।